प्रमोद महाजन, भाजपा के लोकप्रिय नेता, जिन्हें कभी अटल बिहारी वाजपेयी का उत्तराधिकारी माना जाता था, सात सफदरजंग रोड पर मौजूद उनके सरकारी बंगले के दरवाजे पर एक लाइन चस्पा होती थी, friends are welcome any time, relatives by appointment only. मतलब दोस्त बिना बुलाए आ सकते हैं, लेकिन रिश्तेदारों के लिए अपॉइंटमेंट लेना जरूरी था। विडंबना देखिए कि ये बात भविष्यवाणी साबित हुई। साल 2006 में बिना पहले से तय किए वक्त पर उनका भाई प्रवीण महाजन उनसे मिलने पहुंचा और उन्हें गोली मार दी। इतना ही नहीं, प्रवीण के मुताबिक हत्या के लिए ट्रिगर करने वाली बात भी अपॉइंटमेंट की ही थी। फिर केस चला, प्रवीण ने अपना पक्ष रखा या कहिए कि कई पक्ष रखता गया। कभी कहा गुस्से में गोली चल गई थी, कभी कहा हाथापाई में गोली चली। फिर जेल में प्रवीण ने एक किताब लिखी और उसमें कई घटनाओं का जिक्र आया और दो हत्याओं का भी। लेकिन एक सवाल ज्यों का त्यों रह गया कि हत्या के पीछे असल मोटिव क्या था। क्या पहले से प्लान बनाया गया था या आवेश में आकर गोली चल गई? चलिए जानते हैं प्रमोद महाजन की हत्या की पूरी कहानी। नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 22 अप्रैल है और आज की तारीख का संबंध है एक हत्याकांड से। 22 अप्रैल के दिन प्रमोद महाजन अपने मुंबई वाले घर में थे। दक्षिण मुंबई के वर्ली में बने पूर्णा गोदावरी अपार्टमेंट्स में उनका अपना फ्लैट था और इसी बिल्डिंग में उनके बहनोई और भाजपा नेता Gopinath Munde भी रहा करते थे, जिनके बारे में कहा जाता था कि आने वाले वक्त में वो Maharashtra के सीएम बनेंगे। सुबह के साढ़े सात बजे थे, शनिवार का दिन था और प्रमोद अपने ड्राइंग रूम में बैठे अखबार पढ़ रहे थे। उसी समय दरवाजे पर दस्तक हुई। प्रमोद की पत्नी रेखा महाजन ने दरवाजा खोला तो सामने जीन्स और टी शर्ट में प्रमोद का छोटा भाई प्रवीण महाजन खड़ा था। प्रवीण यदा कदा ही घर में आता था। पिछली रात को ही फोन पर दोनों भाइयों का झगड़ा हुआ था, जिसके बाद प्रवीण ने प्रमोद को एक मैसेज भेजा था। इस मैसेज में उसने लिखा था कि अब ना होगी याचना न प्रार्थना, अब रण होगा जीवन या मरण होगा। परिवार में तल्खियों के बावजूद प्रवीण परिवार का ही सदस्य था, इसलिए रेखा ने उसे अंदर आने को कहा और खुद किचन में चाय बनाने चली गईं। प्रमोद महाजन कुर्ता पैजामा पहने हुए सोफे पर बैठे रहे। प्रवीण को देखते ही उन्होंने पूछा कि तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? इतना सुनकर प्रवीण सिंगल सीट सोफा में प्रमोद के सामने बैठा और शिकायत का पुलिंदा लेकर शुरू हो गया। शिकायतें सालों पुरानी थी। प्रवीण को लगता था कि प्रमोद के आसपास के लोगों ने बड़ा बिजनेस बनाकर पैसा कमा लिया था, जबकि उनका अपना भाई इग्नोर्ड महसूस कर रहा था। इसके अलावा प्रवीण को यह भी शिकायत थी कि उसने कई बार प्रमोद से मिलने की कोशिश की थी, लेकिन हर बार उसे टाल दिया जाता था। इस पूरी बातचीत के दौरान प्रमोद अखबार में नजरें गड़ाए रहे। उन्हें आदत हो चुकी थी इन शिकायतों की। सिर्फ एक बार नजर उठाकर उन्होंने प्रवीण को देखा और समझाया कि कोई जरूरी बात हो तो उनके असिस्टेंट से अपॉइंटमेंट लेकर मिलने आए। अब तक घड़ी में सात बजकर चालीस मिनट हो गए थे और बातचीत को शुरू हुए दस मिनट पूरे हुए थे। किचन में अभी चाय चूल्हे पर ही थी। अपॉइंटमेंट वाली बात पर प्रवीण के अंदर जाने क्या ट्रिगर हुआ? उसने अपनी जेब से एक पिस्तौल निकाली और पांच फीट की दूरी से प्रमोद के ऊपर तीन गोलियां दाग दी। बंदूक में और भी गोलियां थी और प्रवीण का इरादा था कि पूरी बंदूक भाई के ऊपर खाली कर दे, लेकिन किस्मत से चौथी गोली मैगजीन में ही जाम हो गई। बंदूक की आवाज सुनकर रेखा महाजन दौड़ी दौड़ी किचन से बाहर आई। उन्होंने देखा प्रमोद सोफे पर धराशायी हैं। तीन गोलियां लगने के बावजूद उनका ज्यादा खून नहीं बह रहा था। इसके बाद रेखा ने प्रवीण की तरफ देखा, वो जैसे आया था वैसे ही फ्लैट से बाहर चला गया। प्रमोद महाजन अभी भी होश में थे। उन्होंने रेखा से जल्दी जाकर उनके बहनोई Gopinath Munde को बुलाने के लिए कहा। गोपीनाथ बारहवें माले पर रहते थे। रेखा दौड़ी दौड़ी उनके फ्लैट पर पहुंची और गोपीनाथ को बुला लाई। Gopinath Munde ने प्रमोद को देखा और सीधे गाड़ी से हॉस्पिटल ले जाने का इरादा किया। एम्बुलेंस बुलाने में उन्हें लगा कि देर हो जाएगी। रेखा और गोपीनाथ डिस्कस कर रहे थे कि प्रमोद को बांद्रा के लीलावती अस्पताल में ले जाया जाए। तब प्रमोद ने ही हल्की आवाज में उनसे कहा कि लीलावती बहुत दूर पड़ेगा, मुझे हिंदुजा ले चलो। ये भी अस्पताल का नाम है। हिंदुजा अस्पताल माहिम में था और प्रमोद के घर से थोड़ा नजदीक पड़ता था। अब तक Gopinath Munde ने डॉक्टर विजय बांग को भी कॉल कर दिया था, जो उसी बिल्डिंग में रहते थे और जेजे हॉस्पिटल में चीफ ऑफ कार्डियोलॉजी हुआ करते थे। बांग ऊपर पहुंचे, उन्होंने प्रमोद की नब्ज जांची। ब्लड प्रेशर बहुत नीचे आ चुका था तब तक, और तब उन्हों-, उन्हें एहसास हुआ कि इंटरनल ब्लीडिंग काफ़ी ज़्यादा हुई होगी। बांग ने हिंदुजा हॉस्पिटल में कॉल करके हॉस्पिटल को प्रमोद की हालत के बारे में बताया और तैयारी करके रखने को कहा। इतनी देर में प्रमोद के जमाई आनंद राव, जो कि नज़दीक ही रहा करते थे, अपनी स्कोडा लेकर वहां पहुंचे और गाड़ी में बैठाकर प्रमोद को तुरंत हॉस्पिटल ले जाया गया। प्रमोद ने लगभग बेहोशी की हालत में बताया कि वो डायबिटिक है और उनका ब्लड ग्रुप बी पॉजिटिव है। हिंदुजा में डॉक्टर गुस्ताद डावर तैयार थे। उन्होंने तुरंत ट्रॉमा सेंटर में प्रमोद का इलाज शुरू किया। अस्पताल में जहां प्रमोद की जान बचाने की कवायद चल रही थी, वहीं उन्हें गोली मारने वाले प्रवीण के चेहरे पर अब तक कोई शिकन नहीं थी। प्रमोद को गोली मारने के बाद वो पंद्रह माले की बिल्डिंग की सीढ़ियों से उतरा और पैदल ही सड़क पर निकल गया। हरी रंग की मारुति स्विफ्ट जिसमें बैठकर वो प्रमोद महाजन के घर तक आया था, वो भी उसने वहीं छोड़ दी। इसके बाद वो सीधे नजदीक के ट्रैफिक पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचा और वहां जाकर उसने ट्रैफिक पुलिस को पूरी कहानी बताई। ट्रैफिक पुलिस ने उसे वली थाने की ओर रवाना कर दिया और इसके बाद प्रवीण एक ने एक टैक्सी पकड़ी और आठ बजकर तीस मिनट पर वो थाने पहुंचा। वहां पहुंचकर उसने सब इंस्पेक्टर जयकुमार शंकर से मराठी में कहा कि मैंने प्रमोद महाजन को गोली मार दी है, सरेंडर करने आया हूं। पुलिस ने प्रवीण को गिरफ्तार किया और उस पर हत्या के प्रयास की धारा के तहत मुकदमा चलाया। इसके बाद पुलिस अपनी तहकीकात में लग गई। इस बीच हिंदुजा में डॉक्टर किसी तरह प्रमोद को स्टेबल करने की कोशिश में थे। गोली पॉइंट ब्लैंक रेंज से चलाई गई थी। गोली चलाते हुए प्रवीण खड़ा था और प्रमोद बैठे हुए थे, इसलिए गोलियां शरीर से बाहर निकलने के बजाय नीचे की ओर जाते हुए शरीर में अंदर धंस गई थी, एंगल पे मारा था।
इसके चलते उनके अतड़ियों और लीवर को भारी नुकसान हुआ था। अब तक इस घटना की खबर पूरे देश को लग गई थी। मीडिया से लेकर बड़े नेताओं के हिंदुजा के बाहर भीड़ लग गई। अगले कुछ दिनों तक प्रमोद को स्टेबल करने की भरपूर कोशिश हुई। प्रमोद का लिवर काफी हद तक डैमेज हो चुका था, इसलिए लिवर ट्रांसप्लांट के लिए लंदन से लिवर ट्रांसप्लांट स्पेशलिस्ट को भी बुलाया गया। लेकिन तेरह दिन अस्पताल में रहने के बाद तीन मई 2006 के दिन प्रमोद महाजन की मृत्यु हो गई। केस अब हत्या के प्रयास यानी कि धारा 307 से 302 यानी हत्या में तब्दील हो चुका था। जेल में जब प्रवीण को प्रमोद की मृत्यु की खबर सुनाई गई तब भी उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं था। उसने बस इतना ही पूछा कि क्या सही में ऐसा हुआ है। केस जब अदालत में पहुंचा तो मीडिया से लेकर सभी के मन में सिर्फ एक सवाल था कि हत्या का मोटिव क्या था। पब्लिक प्रोसिक्यूटर नीता पसरकर और ईबी धमल ने मोटिव तलाशने की कोशिश की। साथ ही वो ये भी स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे कि हत्या आवेश में आकर की गई थी या पहले से प्लान था। पुलिस ने अपनी तहकीकात में पाया कि 22 तारीख की सुबह प्रवीण महाजन साढ़े पांच बजे अपने घर से निकला था। उसका घर ठाणे में था, जो कभी प्रमोद महाजन ने ही खरीद कर उसे दिया था। जब पत्नी ने पूछा कि इतने सुबह कहाँ जा रहे हो तो प्रवीण ने जवाब दिया, दादा के यहाँ, भैया के यहाँ। प्रवीण के घर से प्रमोद का घर एक घंटे की दूरी पर था, फिर भी उसे वहां पहुंचने पर पहुंचने में पूरे दो घंटे लग गए। पुलिस के पूछने पर उसने बताया कि वो दो जगह चाय पीने रुका, एक बार मंदिर गया और इसके बावजूद जब वो प्रमोद के घर जल्दी पहुंच गया तो उनके उठने के समय का इंतजार करने के लिए उनके फ्लैट के नीचे रुका रहा। अदालत में जब मोटिव का सवाल उठा तो प्रमोद महाजन की पत्नी रेखा महाजन ने बताया कि प्रवीण पैसे मांग रहा था और जब प्रमोद ने इनकार किया तो इसी गुस्से में प्रवीण ने गोली चलाई। प्रवीण ने भी पुलिस को दिए शुरुआती बयान में बताया था कि उसने गुस्से में ऐसा किया था। उसके अनुसार वो बार-बार प्रमोद से मिलने का वक्त मान रहा था और जब उन्होंने दोबारा उससे अपॉइंटमेंट लेने की बात कह दी तो उसने गुस्से में गोली चलाई। इसके बाद मुकदमे के दौरान प्रवीण ने कई बार अपना बयान बदला। प्रमोद महाजन भाजपा के लिए फंड जुटाया करते थे, फंड मैनेजर कहे जाते थे उस दौरान। प्रवीण ने आरोप लगाया कि प्रमोद ने इस फंड में हेराफेरी की है। साथ ही उसने प्रमोद के दूसरी महिलाओं के साथ संबंध होने का इल्जाम भी लगा दिया। हालांकि प्रमोद के परिवार ने इन सब बातों से इनकार किया। 2007 में अदालत ने प्रवीण महाजन को उम्र कैद की सजा सुनाई। नासिक जेल में रहते हुए प्रवीण ने एक किताब भी लिखी और उसमें दो घटनाओं का जिक्र किया। साल 2006 में प्रमोद महाजन की मृत्यु के लगभग एक महीने बाद की बात है। उस रोज खबर आई कि प्रमोद महाजन के बेटे राहुल महाजन को अस्पताल में भर्ती किया गया। मीडिया में खबर चली कि फूड पॉइजनिंग हुई थी। राहुल के साथ एक और शख्स को अस्पताल में भर्ती किया था, लेकिन वहां पहुंचने तक उसकी मौत हो चुकी थी। इस शख्स का नाम था विक्रम मोइत्रा।
विक्रम प्रमोद महाजन के असिस्टेंट थे और उस रोज राहुल के साथ दिल्ली वाले सरकारी बंगले में थे। शुरुआती जानकारी ये बताई गई सबको कि दोनों ने खाना मंगाया, जिसके बाद फूड पॉइजनिंग से विक्रम की मौत हो गई और दूसरे व्यक्ति यानी कि राहुल को अस्पताल ले जाना पड़ा। लेकिन बाद में तहकीकात में बात सामने आई कि ये सब ड्रग्स के सेवन के कारण हुआ था, ओवरडोज। प्रवीण ने अपनी किताब में लिखा कि विक्रम की हत्या की गई थी और ये सब इसीलिए हुआ क्योंकि वो प्रमोद महाजन के काफी नजदीक थे और ये सारा खेल पार्टी फंड से जुड़ा हुआ था। साथ ही प्रवीण ने प्रमोद पर यह इल्जाम भी लगाया कि उनके दूसरी महिलाओं से संबंध थे। इस किताब में एक खास घटना जिसका उल्लेख हुआ वो थी शिवानी भटनागर की हत्या। अब शिवानी भटनागर इंडियन एक्सप्रेस अखबार में एक पत्रकार होती थी और जनवरी 1999 में उनकी हत्या करा दी गई थी। इस मामले में पुलिस ने आईपीएस अधिकारी रविकांत शर्मा पर आरोप तय किए थे। पुलिस के अनुसार रविकांत के शिवानी के साथ संबंध थे और वो उन पर शादी को लेकर दबाव बना रही थी, जिसके चलते रविकांत ने कुछ गुंडे भिजवाकर शिवानी की हत्या करवाई। बाद में रविकांत की पत्नी मधु ने प्रेस में कहा था कि असल में शिवानी के संबंध प्रमोद महाजन से थे और शिवानी को उनसे एक बेटा भी था। मामले ने तूल पकड़ा तो प्रमोद डीएनए टेस्ट के लिए भी तैयार हो गए थे। हालांकि बाद में पुलिस ने मधु के आरोपों को बेबुनियाद करार दिया था। इन सब आरोपों पर प्रमोद महाजन के भाई प्रकाश महाजन ने बाद में कहा कि ये सब महाजन परिवार को बदनाम करने की कोशिश है। साल 2010 में प्रवीण की पत्नी की तबीयत खराब हुई तो उन्हें परोल मिली और वो जेल से बाहर आए, लेकिन परोल के आखिरी दिन ब्रेन हैमरेज से उनकी मृत्यु हो गई। प्रमोद महाजन की हत्या को लेकर एक सवाल हमेशा बना रहा कि हत्या का असली कारण क्या था। प्रवीण महाजन ने बार-बार अपने बयानों में कभी गुस्से तो कभी पैसे को कारण बताया, फिर भी वो अचानक फंड्स की हेराफेरी और अनैतिक संबंधों की बात करने लग जाता था। बहरहाल प्रवीण की मृत्यु के साथ ये केस क्लोज तो हुआ, लेकिन ये बात साफ तौर पर कभी सामने नहीं आ पाई कि प्रमोद की हत्या वाकई क्यों हुई थी। शायद कारण क्षणिक आवेश रहा हो, अदालत ने भी यही माना, लेकिन चूंकि मामला हाई प्रोफाइल था इसलिए बात पब्लिक के गले से कभी नहीं उतरी कि यूं ही इतने बड़े आदमी की हत्या कर दी गई होगी। आज के लिए इतना ही। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पर इसे रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त जेरी ने। देखते रहिए The Lallantop.